इस वीडियो में हम लोग Class 8 Math का ओरिजिनल एग्जाम पेपर सॉल्व करने वाले हैं। जैसे कि देख सकते हैं ardhvaarshik मूल्यांकन 2024 ये ओरिजिनल पेपर है। सब्जेक्ट है math, class 8। Question solve करने के लिए आपको मिलेगा दो घंटा, दो घंटा तो आप बना लीजिएगा, और टोटल मार्क्स रहेगा 50। तो ये ओरिजिनल पेपर है, देख सकते हैं ardhvaarshik मूल्यांकन 2024। और ये सब आप भर लीजिएगा, छात्र का, छात्र छात्रा का नाम, ठीक है, ये सब, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर नोटिस कीजिएगा, इस प्रश्न पत्र में कुल 5 प्रश्न हैं, ठीक है, 5 पर प्रश्न है और टोटल मार्क्स कितना है 50। तो चलिए आपको बताते हैं सारा ए टू जेड। और यहाँ पर ये है ना, ये सब कुछ मत कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए पहला, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये 10 नंबर का है। खाली स्थान है, एक सही कीजिएगा ना तो दो दो, अ, नंबर मिलेगा। और क्या, एक बहुभुज की भुजाओं की संख्या 9 है तो उसके अंतः कोणों की माप का योग डैश होगा, तो कितना होगा, 1260 होगा, ठीक है, 1260। इसको 140 मत लिख लीजिएगा, 1260, अ, डिग्री होगा, ठीक है, कितना होगा, 1260 डिग्री। देखिए अंतः कोणों का योग कैसे निकालते हैं, two into N minus two into ninety degree निकालते हैं। एन कितना है, 9 है, तो 9 बैठा देते हैं। 9 में से 2 गया कितना होता है, 7 होता है, तो 7 गुने 180, ठीक है, तो 7 गुने 180 ये गुना किए तो कितना आ गया, 1260 आ गया, ठीक है, 1260 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर 140 डिग्री नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, 1260 डिग्री लिखेंगे। दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है तो कुल संभव परिणामों की संख्या 4 हो गई, ठीक है, 4 होता है। आ, हेड टेल हेड टेल ये सब बताने की जरूरत नहीं है, head head tail tail head tail tail head, ये 4 गो होता है, ठीक है। आगे देखिए, अंकित मूल्य एवं विक्रम मूल्य के अंतर को डैश कहा जाता है, तो बट्टा कहा जाता है, ठीक है। आगे देखिए, वह समानांतर चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं, जिसकी सभी भुजाएं बराबर हो किंतु कोई भी कोण समकोण नहीं हो, ठीक है, डैश कहलाता है। तो ये आयत नहीं लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे समचतुर्भुज लिखेंगे, समचतुर्भुज, ठीक है। भुजा तो बराबर रहता है लेकिन कोण, कोई भी कोण है 90 डिग्री नहीं होता है, तो यहाँ लिखेंगे समचतुर्भुज, ठीक है। तो लिखना चाहते हो लिख लीजिए, हम इसको हटा रहे हैं, ठीक है। तो ये गलती है और ये गलती है, लिख मत लीजिएगा। जो क्वेश्चन भेजे ना तो वही गलती भेजे, उनको नहीं आता था मैथ। देखो दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कितना है, 97 है, ठीक है, 97। ये है ना, ये किसी से भी भाग नहीं लगता है, खुद और एक के अलावा। आगे है 2 नंबर, कॉलम अ का कॉलम ब के साथ सही सही मिलान कीजिए, ये भी 10 नंबर का है। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, सबसे पहले अगर आपको नहीं आ रहा ना तो सबसे पहले आसान वाले मिला लेंगे, ठीक है। ये लिखिए two plus root three into two minus root three, तो A plus B into A minus B पे है, तो क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस क्या होता है, बी स्क्वायर होता है, तो A square A square minus B square को क्या ना A plus B into A minus B लिखते हैं। तो ए स्क्वायर माइनस क्या होगा, माइनस बी स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर होगा और रूट थ्री का स्क्वायर कितना थ्री होगा, तो फोर माइनस थ्री वन हो जाता है। तो वन क्या है, परिमेय संख्या है। सबसे पहले इसको मिला लेंगे परिमेय संख्या में। रैखिक समीकरण एक्स प्लस फाइव, ठीक है, इक्वल टू नाइन, ठीक है, रैखिक समीकरण है, ठीक है, एक्स स्क्वायर रहता तब ना दो गो होता, द्विघात समीकरण होता है। रैखिक मतलब सिर्फ एक्स की पावर एक है, ठीक है, इतना काम खत्म। अब देखिए अभी क्या बताया था, बहुभुज के अंतः कोणों का योग कितना होता है, two into N minus two into समकोण यानी नाइन्टी डिग्री होता है। तो इसको मिला लेंगे, ठीक है, इसको हटाते हैं, हाँ इसको मिला लें, ठीक है। उसके बाद बहुभुज के प्रत्येक अंतः कोण की माप प्रत्येक चाहिए, तो क्या करेंगे, इसमें है ना भुजा से भाग दे देंगे। ये कौन है, ये वाला कहाँ पर है, ये है, भुजा से सिर्फ भाग दिए हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, क में हो जाएगा, ठीक है। तो बस आप ध्यान रखिएगा, और जो बच गया उसको मिला देंगे, ठीक है, ये इसमें मिला देंगे, ये समझ में आ रहा। तो देखिए गलती बस ये है, इसको इसमें मिलाना है, ठीक है, और इसको इसमें मिलाना है, ठीक है, बस यही गलती है, ठीक है, जो क्वेश्चन भेजे हैं वही गलती बताना, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है थ्री नंबर, निम्नलिखित कथनों के लिए सत्य अथवा असत्य लिखे हैं। सत्य और सत्य लिखना है, ये काटना नहीं है, ठीक है, सही और गलत नहीं करना है, सत्य और सत्य लिखना है, ठीक है। पाँच वो क्वेश्चन है, दो नंबर, दो दो नंबर का तो दस हो गया। समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं, ठीक है, तो परस्पर क्या होता है, नब्बे डिग्री को पर काटते हैं, तो ये सही है। तो यहाँ पर लिखेंगे क्या, सत्य, ठीक है, सत्य। षटभुज में विकर्णों की संख्या छः होती है, तो नहीं, गलत है, ठीक है, गलत, यानी असत्य लिखेंगे। फिर बोल रहे हैं ये one two three Pythagoras trick है, तो नहीं, वन टू थ्री नहीं होता, ठीक है। और वर्गमूल पाइथागोरस पता है होने के लिए क्या चाहिए, जैसे वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, तो ये दोनों का स्क्वायर कीजिए इक्वल टू अंत वाला का स्क्वायर होना चाहिए। दो दूनी चार, एक पाँच हो गया, और तीन तीन नौ हो गया, तो पाँच बराबर नौ होता नहीं, तो ये गलत है। अब देखो वर्गमूल वर्ग की प्रतिलोम प्रक्रिया है, तो ये सही है, तो सत्य लिखेंगे। विषम संख्याओं के योगफल से भी एक घन संख्या प्राप्त होती है, तो ये सही है, ऐसा होता है। फोर देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न है, दस नंबर का है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर है ना, यहाँ पर दो क्वेश्चन रहेगा, ये पहला है यहाँ दिख रहा है ना, एक और रहेगा, तो पचपच नंबर का है। और यहाँ ध्यान रखिएगा अथवा लिखा हुआ तो दोनों में से कोई एक ही बनाना है, तो ज़्यादा आसान क्या लग रहा है, ज़्यादा आसान यही लग रहा है, तो ये बताएंगे। एक आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, यदि उसकी परिमिति तीस मीटर है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। पहले इसको शॉर्ट में बता देते हैं, पहले इसको क्या, लंबाई को क्या मानेंगे, थ्री एक्स मानेंगे, चौड़ाई को टू एक्स मानेंगे, इसके बाद लिख के भी दिखाएंगे, यहाँ पहले समझा रहे हैं, हो गया। तो परिमिति ये जो है ना आयत, तो ये सबको जोड़ने पे जो आता है ना उसको परिमिति कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, ये लंबाई थ्री एक्स है, ये भी थ्री एक्स है, ये टू एक्स है, ये टू एक्स है, ठीक है। तो सबको जोड़िए, तीन तीन छः हो गया और छः चार दस हो गया, ठीक है। तो दस इसको हटाएं तो देखिए टेन एक्स बराबर क्या हो गया, टेन एक्स बराबर परिमिति है, तीस है, तीस मीटर है, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तीस बटा दस हो जाएगा मीटर। तो इसको काटेंगे, दस एकम दस, दस या तीस, तो एक्स बराबर कितना आ गया, तीन आ गया। तो जब एक्स बराबर तीन आ गया, ठीक है, तो लंबाई को क्या माने थे, थ्री एक्स माने थे, तो लंबाई कितना हो जाएगा, लेंथ कितना हो जाएगा, थ्री इंटू ये कितना है, एक्स बराबर थ्री है, तो नाइन मीटर आ जाएगा, समझ गए। उसके बाद अगर चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई टू एक्स माने थे ना, टू एक्स, तो टू गुना थ्री, ठीक है, तो कितना छः आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप समझ गए होंगे। तो चलिए यहाँ पर बताते हैं, तो लिखेंगे माना कि आयत की लंबाई, ठीक है, थ्री एक्स और चौड़ाई टू एक्स है, तो आयत की परिमिति, इसलिए आयत की परिमिति तीस मीटर दिया हुआ है ना, तो क्या करेंगे, आयत की परिमिति तो two into L plus B होता है फॉर्मूला, एल बैठा दिए और बी बैठा दिए तो तीन दो पाँच, ठीक है, लिख दिए। उसके बाद दो पच्चीस दस होता है, तो एक्स बराबर यहाँ पर क्या हो गया, दस एकम दस, दस या तीस, तो एक्स बराबर तीन हो गया। तो जब लंबाई हम थ्री एक्स माने हैं, थ्री एक्स, तो एक्स की जगह तीन बैठा देंगे, जो यहाँ पे आया है ना, तो यहाँ बैठा दिया तो कितना आ गया, नाइन मीटर आ गया। और चौड़ाई देखिए टू एक्स, ठीक है ना, चौड़ाई कितना टू एक्स, तो यहाँ पर माने थे ना टू एक्स, तो एक्स निकल गया तो कितना तीन, तो तीन बैठा दिए हैं तो द्वितीय कितना होता है, छः होता है, तो हो गया कंप्लीट। दूसरा देखिए, इसको थोड़ा जूम करते हैं। दूसरा, पांच अंकों की वह सब वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो एक पूर्ण वर्ग है, ठीक है, संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए, वर्गमूल, ठीक है। जैसे मान लेते हैं पांच अंकों की संख्या कितना होता है, नौ नौ नौ, ठीक है ना, के बार लिख देंगे, पांच बार लिख देंगे, ठीक है, दोनों में से कोई एक ही लिखना है, ये पाँच नंबर का है, ठीक है। ये भी देख लेते हैं, रहीम अपना निवास स्थान आठ बजे सुबह छोड़ देता है और उसी दिन शाम चार बजे अपने निवास स्थान लौट आता है, ठीक है। शेष समय वह अपने निवास स्थान पर ही व्यतीत करता है, तो चौबीस घंटे का कितना प्रतिशत वह अपने निवास स्थान पर व्यतीत करता है, ठीक है। तो ये भी यही बता देते हैं, यही हमको आसान लग रहा है, ठीक है। तो देखिए, रहीम अपना निवास स्थान सुबह आठ बजे छोड़ देता है और शाम चार बजे वापस लौटता है। तो पहले बारह से देखते हैं, तो चार घंटा यहाँ पर और चार घंटे यहाँ पर, यानी आठ घंटा, ठीक है। और बाकी समय घर ही पर रहता है, तो चौबीस घंटा में आठ घंटा क्या है ना आ, बाहर रहता है, तो आठ या चौबीस होता है, तो सोलह घंटा पर चौबीस में से आठ जाएगा कितना बचेगा, सोलह बचेगा, ठीक है, सोलह। तो सोलह घंटा क्या होता है, वो घर पे रहता है। तो बोला गया कि चौबीस घंटे का कितना प्रतिशत वो अपने निवास स्थान पर व्यतीत करता है, यानी घर पे व्यतीत करता है, तो घर पे कितना व्यतीत करता है, सोलह घंटा, ठीक है। तो लिखेंगे कि इसमें लिखेंगे कि घर पे व्यतीत करता है, घर पे व्यतीत करता है, ऐसे लिखेंगे, घर घर पर व्यतीत व्यतीत समय, घर पे व्यतीत समय बराबर कितना, सोलह घंटा। सोलह एच लिखते हैं, एच मतलब क्या होता है, घंटा। तो कितना प्रतिशत है, तो लिखेंगे प्रतिशत, प्रतिशत बराबर क्या, सोलह घंटा कितना का, चौबीस का बोल रहा है, ठीक है। तो इसको कर दिए ऐसे, तो ये प्रतिशत निकल गया। तो इसको काटिए, चार चौके सोलह होता है, कलर बदल लेते हैं, आपको दिखाई पड़ेगा। चार चौके सोलह हो गया, चार छक चौबीस हो गया, ठीक है। आठ से भी काट सकता है, आठ से काट देते आठ में सोलह, आठ तिया चौबीस, ठीक है। टू बटा थ्री इंटू हंड्रेड है, याद रखिएगा, ठीक है। तो क्या आ गया, दो सौ बटा तीन आ गया। तो भागा दीजिए, तो तीन छः अठारह, फिर से बीस आ गया, तीन छः अठारह, तो इतना हो गया, ठीक है, इतना प्रतिशत, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा। तो ये आसान लग रहा है तो ये लिखिए, ये पाँच नंबर का, और ये आपको बता रहे हैं, ये भी बता रहे हैं, दोनों में से जो आसान लगेगा वो आप बनाइएगा। तो देखिए यहाँ पे, तो यहाँ क्या बोल रहा था, यहाँ बोल रहा था कि पाँच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, वो एक पूर्ण वर्ग है, और संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। तो पहले पूर्ण वर्ग निकालते हैं। तो, तो देखिए नाइन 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 क्या, ये सबसे बड़ी संख्या है पाँच अंकों की, तो इसमें जोड़ा बना देते हैं, पहले नौ का फिर दो दो का, ठीक है, निन्यानवे निन्यानवे का। तो देखिए तीन तिया नौ होता है, तो पहले तीन तिया, ठीक है, नौ, तो तीन तीन लिख दिए, यहाँ भी तीन लिख दिए, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर ये निन्यानवे यहाँ पर लिख दिए, ठीक है, ये ये काट दिए हैं यहाँ पे, और निन्यानवे वाला है ना ये यहाँ लिख दिए हैं, और ये निन्यानवे यहाँ पर आ गया। तो देखिए छः हो गया जोड़े तब, और एक बार में लग गया, ठीक है। तो एक यहाँ भी लिख दिए हैं, एक यहाँ भी लिख दिए हैं, तो कितना हो गया, इकसठ हो गया। एक बार में क्या हो गया, इकसठ का टेबल एक बार पढ़ेंगे तो इकसठ आ गया, ठीक है। तो फिर इस तरह से घटाए हैं, नौ में से एक गया आठ है, ठीक है, यहाँ देखिए नौ में से गया आठ और नौ में से छः गया तीन। अब यहाँ पर एक एक दो हो गया तो बासठ हो गया। अब कितना लगाएंगे, छः बार में लगाएंगे, तो छः यहाँ भी लिख दिए, तो छः सौ छब्बीस को छः से गुना करेंगे तो ये रहेगा, ठीक है, आया, फिर घटा दिए। तो देखिए इतना शेष बच गया है, तो वही दिक्कत कर रहा है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि सत्रह है, ठीक है, तो इसमें कितना घटाएंगे कि वो पूर्ण वर्गमूल आ जाए, तो ये घटाएंगे ना तो सोलह आ जाएगा, समझे। देखिए क्या होता है, चार का स्क्वायर होता है, तो वही बोला गया यहाँ पर। तो एक सौ तैंतालीस जो शेष बच गया ना, वो क्या करेंगे, इसमें से नहीं रहता ना, कम रहता ना, तो ये पूर्ण वर्गमूल निकल जाता है। और जोड़ भी नहीं सकते हैं, जोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि ये फिर पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या से दस अंक, दस बोल रहे हैं, छः अंक का संख्या बन जाएगा ना, पाँच अंक से नहीं, हमको पाँच अंक का चाहिए, छः नहीं बनाना। तो एक सौ तैंतालीस घटा दिए तो ये आ गया निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन, ठीक है।
अभी क्या बोल रहा था? पूर्ण वर्गमूल है तो बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो एक पूर्ण वर्ग है। तो ये हो गया बड़ी से बड़ी संख्या पाँच अंकों की जो एक पूर्ण वर्ग है, ठीक है। संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए, वर्गमूल। तो देखिए इसका वर्गमूल ये बोल रहा है निकालने के लिए, तो इसका वर्गमूल कितना होगा? तीन सौ सोलह होगा, ठीक है, तीन सौ सोलह। तो ये आंसर हो गया और एक ये आंसर हो गया, ठीक है, दो आंसर हो गया। तो यहाँ पर आपको दोनों बता दिए हैं, ठीक है, दोनों। तो ज़्यादा आसान तो ये लग रहा था ना, ठीक है, तो बता दिए हैं तो बना लीजिएगा, ठीक है। पांचवा प्रश्न है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, प्रवीण किसी परीक्षा में दो सौ चौरानवे अंक प्राप्त करता है, कितना? दो सौ चौरानवे, जबकि उसकी बहन गुंजन उसी परीक्षा में तीन सौ बहत्तर अंक लाती है। तो उसकी बहन क्या लाई है? उसकी बहन गुंजन ज़्यादा लाई है और प्रवीण कम लाया, ठीक है। यदि प्रवीण के को यदि प्रवीण को परीक्षा में उनचास प्रतिशत अंक प्राप्त होता है तो तो उनचास प्रतिशत अंक प्राप्त होता है, मतलब क्या है? ये जो उनचास परसेंट है ना, ये किसके बराबर है? दो सौ चौरानवे के। तो अब क्या पूछ रहा है? निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, परीक्षा में प्रवीण के अंकों का उसकी बहन गुंजन के अंकों से अनुपात क्या है? ठीक है, अनुपात क्या है? तो यहाँ देख प्रवीण के अंक, तो पहले समझाते हैं उसके बाद लिखाएंगे। प्रवीण का अंक कितना है? दो सौ चौरानवे है, ठीक है, और गुंजन का अंक कितना है? तीन सौ बहत्तर है। तो अब इसको पता है काटना है, ठीक है, काटना है, तो काटते हैं। तो किससे काटें? दो से काटे, दो एकम दो, दो चौके आठ, दो सते चौदह, दो एकम दो, दो अठे सोलह, दो छक बारह, ठीक है। अब किससे काटे? अब काट सकते हैं क्या? तीन से, तो तीन चौके, फिर कलर बदल लेते हैं आपको पता चले। आ, तीन चौके क्या होता है? बारह, अभी दो बज गया, तीन नौ सत्ताईस, उनचास हो गया, तीन छः अठारह, तीन दूनी छः, तो कितना आ गया? उनचास बट्टा बासठ आ गया, ठीक है, याद रखिए उनचास बट्टा बासठ ये आगे काम आएगा, ठीक है। तो प्रवीण के अंक बट्टा और गुंजन के अंक, ठीक है, कितना आ गया? उनचास बट्टा बासठ आ गया, ठीक है, उनचास बट्टा बासठ याद रखिएगा, काम आएगा। गुंजन के द्वारा प्राप्त अंकों का प्रतिशत मान में क्या है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर मान पूछ रहा है, पूछ रहा है कि तीन सौ बहत्तर है ना, कितना गुंजन के द्वारा प्राप्त अंक का अंकों में प्रतिशत मान क्या है? तो तीन सौ बहत्तर है ना, कितना प्रतिशत होगा? तो यहाँ पर देखिए दो सौ चौरानवे, यहाँ पर देख रहे हैं दो सौ चौरानवे, यहाँ पर दो सौ चौरानवे कितना प्रतिशत है? दो सौ चौरानवे अंक है, कितना प्रतिशत? उनचास प्रतिशत है, कितना? उनचास, ठीक है।
उनचास प्रतिशत है। तो पूछ रहा है तीन सौ बहत्तर कितना होगा? तो तीन सौ बहत्तर अंक, तीन सौ बहत्तर अंक होगा कितना? उनचास बट्टा क्या? दो सौ चौरानवे और गुना क्या? तीन सौ बहत्तर, ठीक है, तीन सौ बहत्तर। तो आपको बताए थे कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बताया था ना कि ये वाला उनचास बट्टा बासठ, क्या बताए थे? प्रवीण, प्रवीण का अंक बट्टा गुंजन का अंक था। कहाँ से देखिए, प्रवीण का अंक बट्टा गुंजन का अंक है, ठीक है। तो प्रवीण का अंक कितना है? दो सौ चौरानवे है, ठीक है। दो सौ चौरानवे बट्टा तीन सौ बहत्तर कितना आया था? ये आया था उनचास बटा बासठ आया था, समझे। तो यहाँ पर उल्टा है, यहाँ पर दो सौ चौरानवे बट्टा तीन सौ बहत्तर नहीं, तीन सौ बहत्तर बट्टा चौरानवे है। तो इसको भी उलट दीजिए, तो काटिएगा तो कितना आएगा, इसको इसको काटिएगा ना तो ये बासठ आएगा, इसको फिर कलर बदलते दिखाई नहीं पड़ रहा, तो ये बासठ ऊपर आएगा और नीचे कितना आएगा, उनचास आएगा, काटिएगा तो, ठीक है। और उनचास एकम उनचास और उनचास एकम उनचास कट गया, तो कितना बच गया, बासठ बच गया, बासठ। तो इसका क्या, गुंजन के द्वारा प्राप्त अंकों का प्रतिशत में मान क्या है, तो बासठ प्रतिशत है। इस वीडियो को बार बार देखिएगा ना तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, किसके अंक प्रतिशत में अधिक है और कितने अधिक है, तो देखिए प्रवीण का कितना है, उनचास है, प्रवीण का उनचास है, और गुंजन के उसकी बहन है ना, कितना आया था अभी, बासठ प्रतिशत आया था, कितना, बासठ प्रतिशत। तो क्या बोला, किसके अंक प्रतिशत में अधिक है, तो बासठ प्रतिशत उसकी बहन गुंजन का अधिक है, और कितना अधिक है, ठीक है, प्रवीण से कितना अधिक है, तो बासठ में से घटाएंगे कितना, उनचास, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, तेरह प्रतिशत आ जाएगा, ठीक है, तेरह प्रतिशत। तो किसके अंक प्रतिशत में अधिक है, तो हो जाएगा गुंजन, तो गुंजन के अंक प्रतिशत में अधिक है और कितने, और तेरह प्रतिशत अधिक है, ठीक है। ये तीनों आपको अच्छे से समझा दिए, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए यहाँ पर आपको लिख के दिखाते हैं। तो इस तरह से ये सब मत लिखेगा, ठीक है, ये सब मत लिखेगा, ये सब लिखने की जरूरत ही नहीं, आपको आसान तरीका से बता दिए हैं, समझे। ये जो भेजे ना तो अलग तरीका से बनाया, क्योंकि मैथ को ना कई तरीक़ों से बना सकते हैं, हमको आपको सबसे आसान तरीका बताएं। तो ये क देखिए, गुंजन बटा प्रवीण, ठीक है, तो तीन तीन सौ बहत्तर बटा दो सौ चौरानवे दोनों का अंक, तो इसको काट करके नहीं कहाँ से आया बासठ उनचास, ये आपको बता दिए हैं, दो से काटे हैं फिर तीन से काटे हैं तो आ जाता है बासठ उनचास, ठीक है। अब आगे देखिए ये कितना अंक मिला, तो ये आपको बताया ना, आ, बताए तो थे, तो उसी तरह बना देना, ठीक है। या फिर इस तरह से यहाँ पर क्या किए हैं ना, ये भाई साहब जो भेजे हैं तो वो क्या किए हैं, ये कुल अंक निकाले हैं, ठीक है, कुल अंक, समझे? कुल अंक निकाल करके, जैसे कि पता है कि उनचास प्रतिशत जब दो सौ चौरानवे है तो सौ प्रतिशत कितना होगा? ठीक है, तो दो सौ चौरानवे बटा उनचास और गुना सौ किए हैं तो कुल अंक निकल गया। कुल अंक सौ प्रतिशत होता है तो छः सौ आ गया यहाँ पे, तो कुल अंक छः सौ आ गया, तो उसी तरह से निकाला है। तो पांचवा में ये तीनों के तीनों बता दिए हैं, ठीक है, ये दस नंबर का है। अब देखिए यहाँ पर अथवा देख लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर अथवा भी दिया हुआ है, समझे? अगर आपको ये बनाने का मन नहीं है, ये हार्ड लग रहा है, तो कौन सा बनाना है आपको? तो आपको अथवा वाला बनाना है, ठीक है ना। ये बस देख के जवाब देना है, ये बहुत ही आसान है। तो हम तो कहेंगे कि यही जवाब दे दीजिएगा, तो ये आप जवाब दे दीजिएगा। देखिए, अष्टम वर्ग के तैंतालीस छात्रों द्वारा प्राप्त अंकों का आयत चित्र निम्नांकित चित्र जैसा है, उसके आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, निम्नलिखित प्रश्नों के। तो देखिए क्या है आयत, तो यहाँ पर देखिए ये अंक है, तो देखिए यहाँ पर दस से बीस, दस से बीस यानी कि दस से बीस क्या बोला है, जैसे जैसे मान लेते हैं किसी का अंक बारह आया, तेरह आया, पंद्रह आया, अठारह आया, तो क्या वो स्टूडेंट है? दस से बीस में तीन वो स्टूडेंट है। बीस से तीस में, बीस से तीस में इसके जस्ट सामने देखिए पाँच को है, इसी तरह है, समझे? पूछ रहा है, तो जो सवाल पूछेगा वो लिखना है। तो देखिए क्या पूछ रहा है, तीस से लेकर चालीस के नीचे तक के अंक कितने छात्रों ने प्राप्त किए हैं, तीस से चालीस के नीचे। तो देखिए तीस से चालीस के नीचे इसमें आएगा, तो इसके जस्ट सामने क्या है, आठ है, तो आठ छात्र हो जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे आठ छात्रों ने, पहला का आंसर। दूसरा है, यदि न्यूनतम उत्तीर्ण अंक यानी पास होने के लिए अंक तीस चाहिए कम से कम, तो कितने छात्र असफल रहे और कितने छात्र सफल रहे, कितने छात्र असफल और कितने छात्र सफल रहे, दोनों पूछ रहा है। तो देखिए न्यूनतम अंक पास होने के लिए तीस चाहिए, तो, तो तीस से जो कम लाया वो असफल हो गया और जो ज़्यादा लाया वो सफल हो गया। तो देखिए पहले देखते हैं असफल कितना है, तो तीस से कम देखिए, तीस से कम, तो तीस से तीन हो गया और इसके जैसे हमने पाँच हो गया, तो आठ छात्र है ना, ये फेल हो गया, असफल हो गया। अब यहाँ पर टोटल छात्र कितना है, तैतालीस है, तैतालीस। तो सफल कितने हुए, तो आठ घटाएंगे तो आठ पाँच तेरह, तो पैंतीस, पैंतीस छात्र क्या हो गया, ये सफल हो गया। तो जोड़ने की जरूरत नहीं है, पहले ही वाले जोड़ लीजिएगा, ये देख लीजिएगा तीस से कम कितना आया तो, तो वो कर लीजिएगा। उसके बाद आठ को असफल निकल जाएगा, तो तैंतालीस में से क्या करना है, कुल छात्र है तो घटा देना है, तो बस हो गया। तो उतना छात्र क्या हो गया, सफल हो गया। तो यहाँ पर आठ छात्रों, आ, ये आठ छात्र क्या हो गया, यहाँ लिख देंगे असफल, असफल और आ, कितना आया था, तैंतालीस में से आठ घटाए थे तो पैंतीस आया था, समझे, तो पैंतीस तो और लिखेंगे और पैंतीस छात्र क्या हो गया, सफल, पैंतीस छात्र सफल। आगे देखिए साठ से सत, साठ से अधिक लेकिन सत्तर से कम अंक कितने छात्रों ने प्राप्त किए हैं, साठ से अधिक लेकिन सत्तर से कम, तो देखिए साठ से अधिक सत्तर से कम कितना है, कुछ तो है ही नहीं है, तो यानी क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो इसलिए लिख दिए यहाँ पर तीसरा का आंसर कितना, जीरो छात्रों ने, छात्रों ने लिखेंगे जीरो छात्र लिखेंगे, जीरो छात्र ने।
उसके बाद देखिए फोर नंबर, किस अंतराल में सर्वाधिक छात्रों ने अंक प्राप्त किए हैं? ठीक है, किस अंतराल में सर्वाधिक छात्रों ने, तो देखिए यहाँ पर सर्वाधिक छात्र ये है, ये तो सबसे ज़्यादा तो 40 से 50 में है ना ज़्यादा प्राप्त किया है। तो लिखेंगे फोर नंबर का आंसर, फोर नंबर 40 से क्या, 40 से अधिक अंतराल पूछ रहा है तो लिख देंगे 40 से क्या, 40 से अधिक और, और 50 से क्या, 50 से कम, 50 से कम। ठीक है, ये हो गया अंतराल। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। क्लास एट इंग्लिश का भी अपलोड कर दिए तो जाके देख लीजिए, अगर नहीं मिलेगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपको लिंक दे देंगे। Thanks for watching.